नमस्कार, यूथ कॉर्नर में आपका स्वागत है। आइए बढ़ते हैं खबर की तरफ। यह दिल दहला देने वाली घटना जौनपुर के बक्सा थाना क्षेत्र के बसालतपुर गांव में शनिवार शाम करीब पाँच बजे धनराज गौतम की पत्नी आरती ने अपने डेढ़ वर्षीय पुत्र शिवा की धारदार चाकू से गला रेतकर हत्या कर दी और मासूम बच्चे के शव को गन्ने के खेत में फेंक दिया। फिर वहां टहलने लगी। जब गांव वालों की नज़र पड़ी तो उन लोगों ने आरती से पूछा, यहाँ पर क्या कर रही हो? उसने बताया कि मेरे बेटे का कोई ख्याल नहीं रखता था, इसलिए मैंने बेटे को मारकर फेंक दिया। लोगों द्वारा घटना की सूचना मिलते ही अपर पुलिस अधीक्षक ग्रामीण त्रिभुवन सिंह, सीओ सदर रणविजय सिंह पुलिस टीम के साथ मौके पर पहुंचकर आरती के निशानदेही पर बच्चे के शव को बरामद करते हुए पोस्टमार्टम के लिए भेजा। घटना की सूचना मिलते ही घर में कोहराम मच गया और क्षेत्र में तरह तरह की चर्चाएं होने लगीं। पुत्र की हत्यारिन मां को पुलिस ने हिरासत में ले लिया। मां शब्द जैसे पवित्र नाम को तार तार कर दिया और अपने ही बेटे की हत्यारन बन गई। पूछे जाने पर पति ने बताया कि आरती मानसिक रूप से विक्षिप्त है, उसको अक्सर दौरे पड़ते रहते हैं, इलाज चल रहा था। अपर पुलिस अधीक्षक ने बताया कि बच्चे के जिस चाकू से हत्या की गई थी वह बरामद हो चुकी है। उन्होंने बताया कि आरती की यह दूसरी शादी है। पहली शादी नौपेड़वा में हुई थी, वहां भी पति से झगड़ा होने की वजह से शादी टूट गई और यह इसकी दूसरी शादी थी। यहाँ भी अक्सर पति से झगड़ा हुआ करता था। आगे पुलिस विधिक कार्रवाई में जुटी हुई है। यह खास रिपोर्ट थी कैमरामैन कृष्णा के साथ जिला ब्यूरो धर्मेंद्र शर्मा की। जय हिंद।